हलो बच्चो अगर आप हिंदी में लिखना बोलना पढ़ना सीख रहे हैं तो आपके लिए बहुत गुड न्यूज है और आज हम हिंदी की गिन जो टाइम देखना होता है हिंदी में वो सीखने वाले हैं कि आपको अगर कोई भी अनुझेद कोई भी सूचना पत्र या किसी भी तरह की ब्लॉगिंग या व्लॉगिंग में हिंदी में ही समाई को बोलना है तो वो कैसे सीखना है वो आज हम बता रहे हैं आपको अच्छा गुड न्यूज यह है कि आज कल हिंदी में डिजिटल बहुत हो रहे हैं और वो बहुत ज्यादा पैसा भी कमा रहे हैं तो आपको हिंदी में अगर परफेक्शन लाना है शुदता लानी है तो उससे आपको आपका कंटेंट बहुत अच्छा निकलता है तो हिंदी के दिन महीने फल सबचियां मौसम वीकल्स के नाम फिर उसके ब तो हिंदी में समय कैसे देखें कैसे बोलें कैसे उसकी प्रेक्टिस करें वो मैं आपको बता रहे हूं तो यह बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं है इसको अगर आप 10-15 बार रिवाइस कर लेंगे तो आपको बहुत ज्यादा परफेक्शन आ जाएगा तो वो मैं आभी आ बोला पॉनी चार बजे बोला पॉनी आट बोला तो उससे क्या होता है कि आपके कंटेंट की क्रेडिबिलिटी बढ़ती है प्लस आप अगर एक्जाम में कहीं संबाद लेखन लिख रहे हैं या चित्र वर्णन कर रहे हैं कि लगता है कि बारा साड़े बारा बचे का समय हो आप 2.30 3.30 ऐसी ना लिखे अगर आप साड़े तीन बज़े डाई बज़े ऐसे लिखेंगे न तो आपको मांक्स बढ़िया मिलते हैं टीचर को पता होता है कि बच्चे ने मेहनत किये तो चलिए अब ज्यादा टाइम वेस ही करते हैं बातों में और हिंदी की गिंतियां प पांच बजी छे बजी साथ बजी आठ बजी नौ बजी दस बजी ग्यारह बजी बारह बजी पॉन बजी सवा बजी सवा दो बजी सवा तीन बजी सवा चार बजी सवा पांच बजी सवा छे बजी सवा साथ बजी सवा आठ बजी सवा नौ बजी सवा दस बजी सवा ग्यार बजे त Cake अध्य ठाब में शॉडित canalee सव बार। बोजी पॉनी चीहीं एक पाजी है सबसे पहले नहीं जपाकी नौजock कि यह सी पहले मझेत पहली को तुवहय 260 हो होते हैं फिर पॉन बजे हमने दुबारा दिया है कि एक बजने में अभी पंदरा मिर्ट है ठाई बजे को आडाई बजे भी पड़ते हैं और इसमें दो नहीं आता है